क्या आप अपने बालों के लेकर परेशान हैं? क्या आपके बाल झड़ रहे हैं? क्या आपके बाल पक रहे हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने blog health and beauty 21 में। आज मैं बात करने वाला हूं बालों की समस्याओं के बारे में। बहुत से हमारे बहनें हैं और माता है जो अपने बालों की समस्याओं से बहुत ही परेशान है। उनके बाल समय से पहले ही सफ़ेद हो रहे हैं। बहुत से मतलब जो औरत हैं उनके बाल झड़ भी रहे हैं, अपने बालों को लेकर काफ़ी परेशान है। इसको क्या करते हैं, मार्केट से जो प्रोडक्ट मिलता है उससे लगाते भी हैं और बहुत सी चीज़ों शैम्पू या ये क्या कहते हैं तेल जो मिलता है वो लगा कर लगा कर थक चुके हैं, कोई नहीं फ़ायदा। तो आज मैं आपको घरेलू नुस्खे कुछ बताने वाला हूँ जिसे आप लगाकर अपने घर में पेस्ट बनाकर अपने बालों में लगाकर अपने बालों को रोक सकते हैं। इसके लिए आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, मार्केट में जाने की ज़रूरत नहीं। आप अपने किचन में जाइए, आपको वहाँ से मिल जाएगा। जो मैं आपको घरेलू नुस्खे बता रहा हूँ बनाने के लिए आपके किचन में ही मिल जाएगा, आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। पहले मैं बता दूं, अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, आपके बाल झड़ रहे हैं, तो पहले आप अपने खान पान पर ध्यान दें, क्योंकि बहुत से लोगों को खान पान की वजह से भी परेशानी होती है। और दूसरी बात, जिसके पेट में गर्मी होता है ना, पेट की गर्मी की वजह से भी बाल हमारे झड़ते हैं और पकते हैं। तो इसलिए अपने खान पान पर ध्यान दें ताकि आपके बालों की समस्या हद तक कम हो जाएगी। तो चलिए आपको बताते हैं कौन कौन सा सामग्री है जिसको आप पेस्ट बनाकर अपने बालों में लगा सकते हैं। सबसे पहले आपको प्याज लेना है। प्याज इसलिए लेना है क्योंकि देखिए प्याज के अंदर विटामिन और मिनरल्स होते हैं जो हमारे बालों को मजबूती के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। हमारे बालों के जो जड़ होते हैं और मजबूती करते हैं। आपको पहले दो प्याज को लेना है, अपने बालों के हिसाब से आपको प्याज लेना है। उसके बाद आप कटिंग करना है। कटिंग करने के बाद आप ग्राइंडर में उसको कद्दूकस बना लीजिए। उसके बाद कॉटन के कपड़े से उसको छान लीजिए। छानने के बाद उसका प्याज का जो रस निकाल लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, नींबू लेना है। नींबू में क्या होता है, विटामिन सी होता है। नींबू से हमारे बालों जो काले होते हैं और ये हमारे मजबूत बनाने बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। और यहाँ तक कि नींबू जो है आपके प्याज के स्मेल को कम कर देगा। तो आपको नींबू को प्याज के रस में आपको निचोड़ लेना है अपने ज़रूरत के हिसाब से। उसके बाद आपको लेना है नारियल तेल। नारियल तेल के अंदर आपको पोटासियम और सोडियम मिलता है जो अपने बालों, हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये हमारे बालों को घना और काला बनाता है। इसके बाद ये तीन चीज़ों को अच्छा से आपको मिक्स करके पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद आपको नहाने से आधा घंटा पहले अपने बालों के जड़ों में लगाना, या तो आप कॉटन के कॉटन से आप लगा सकते हैं या अपने हाथों से लेकर अपने बालों के जड़ों तक। इससे क्या होगा, जब आप अपने बालों के जड़ों तक इसको लगाएंगे तो ये जल्दी असर करता है। इसलिए आपने जो आपने पेस्ट बनाया उसको कॉटन या हाथों से या उंगली से अपने बालों के जड़ों तक लगाना और लगाने के बाद कम से कम 30 से 40 मिनट इसको सूखने के लिए छोड़ देना। उसके बाद आप अपने शैम्पू या अपने ठंडा पानी से इसको वॉश कर लेना है। तो इस तरह से आप अपने पेस्ट बनाकर अपने बालों को झड़ने से रोक सकते हैं, समय से पहले पकने से रोक सकते हैं। तो I hope आप लोग ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दे और शेयर भी करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।